नमस्कार, मैं RenuMishra अपने चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं बना रही हूँ बहुत ही स्वादिष्ट LachchaParatha. LachchaParatha तो सभी को बहुत पसंद होता है, चाहे वो बच्चे हों या बड़े, लेकिन इसको बनाना थोड़ा मुश्किल होता है। आज मैं आपको इस वीडियो में LachchaParatha बनाने का बहुत ही आसान तरीका बताऊंगी। तो आइए अब हम शुरू करें बनाना LachchaParatha. LachchaParatha बनाने के लिए मैंने ये आटा लिया है, इसको मैं आटे से बनाऊंगी। लगभग एक केजी के करीब आटा मैंने लिया है। आप अपने हिसाब से आटा ज़्यादा या कम ले सकते हैं। इसके बाद एक चम्मच गरम मसाला, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच आमचूर पाउडर, नमक स्वाद अनुसार। ये तो हमारा सूखा मसाला, ड्राई मसाला हो गया। हरा मसाला में हमें लेना है धनिया, ये मैंने धनिया लिया है, हरी मिर्च, अदरक, लहसुन, एक चम्मच जीरा और तेल या फिर घी। अब हरा धनिया, जीरा, हरी मिर्च, लहसुन और अदरक को हम हल्का सा दरदरा ग्राइंड कर लेंगे, पीस लेंगे इसको मिक्सी में। बहुत ज़्यादा नहीं इसको हमको ग्राइंड पीसना है, हल्का सा इसको दरदरा पीसेंगे। अब आटे में हम जो सूखा मसाला है उसको मिला देंगे। गरम मसाला, धनिया पाउडर, आमचूर पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और नमक। उसके बाद जो हरा मसाला हमने ग्राइंड किया हुआ है, धनिया, लहसुन, अदरक, मिर्च और जीरा, उसको भी इसमें डालकर मिक्स करेंगे। इन सबको डालकर हम अच्छे से मिक्स करेंगे। उसके बाद इसमें हम डालेंगे तेल। ज़्यादा नहीं डालना है, दो चम्मच तेल डालेंगे, दो बड़े चम्मच तेल इसमें हमें डालना है। और तेल को डालकर हम इसको अच्छी तरह से हाथों से मिक्स करेंगे। बहुत अच्छी तरह से इसको हमको मिक्स करना है। इस तरह से आप दोनों हाथों से इसको मसल के मिक्स कर लें। जब ये अच्छी तरह से मिक्स हो जाए तब इसमें हम पानी डालकर इसको गूँथ लेंगे। बिल्कुल उसी तरह से गूँथेंगे जिस तरह से हम रोटी के लिए आटा गूँथते हैं। बहुत ज़्यादा इसको नरम गीला भी नहीं करना है और बहुत ज़्यादा सख्त भी नहीं करना है। थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर हम इसको गूँथेंगे ताकि ये ज़्यादा गीला ना हो जाए।
इस तरह से अच्छी तरह से हम इसको गूँथ लेंगे। जितनी अच्छी तरह से हम आटा गूँथेंगे, हमारा पराठा उतना ही बढ़िया बनेगा। अब इसको गूँथने के बाद इसमें थोड़ा सा तेल लगा के और इसको ढककर हम रख देंगे। इसको ढककर आधा ही घंटे के लिए रखना है हमें। ये देखिए आधा घंटा हो गया है और हमारा ये आटा भी अच्छी तरह से सेट हो चुका है। ये देखिए कितना सॉफ्ट हो गया है, नरम हो गया है। अब हमें पराठे बेलने में बहुत ही इजी रहेगा। अब तावे को गैस पर रखते हैं। इसको हल्का गर्म होने देते हैं, तब तक ये पराठा हम बेल लेते हैं। इस तरह से अच्छी तरह से फिर से वापस इसको थोड़ा थोड़ा मलते जाएँगे। उसके बाद हम इसमें से लोइयाँ बना लेंगे। ये देखिए लोइया तैयार कर लिया है हमने। अब इसको थोड़ा सा आटा लगा के बड़ा कर लेंगे। अब इसको हम रोटी की तरह बेल लेंगे। आप चाहे तो जो मसाला मैंने इसमें गूँथ के मिलाया हुआ है, उसको आप अलग से रख के इस तरह से रोटी बना के उसको इसके ऊपर डाल के फिर इसको बेल सकते हैं। लेकिन ये LachchaParatha बनाने का आसान तरीका है कि सभी मसालों को आटे में ही मिक्स करके गूँथ लें। अब हम ये रोटी बेलने के बाद, पराठा बेलने के बाद इसके ऊपर ये तेल लगा लेंगे अच्छे से। तेल लगाने के बाद इसको हम इस तरह से सीधा सीधा चाकू से काट लेंगे।
अब इसको समेट के हम उठा लेंगे इस तरह से और इसको घुमाते हुए इस तरह से रोल बना लेंगे। अब दोनों उंगलियों के बीच में इस तरह से लेके एक ऊपर की तरफ से नीचे की तरफ से गांठ दे देंगे। आपको मैं ये ये दूसरा पराठा बनाकर दिखाती हूँ। बस सेम पराठा हम इस तरह से बेल लेंगे, उसके ऊपर तेल लगा लेंगे और उसको इस तरह चाकू से कट करेंगे। अब सेम उसी तरह से सीधा सीधा इस तरह से कट कर लेंगे और इसको उठा लेंगे और फिर इसको इस तरह से घुमाते हुए रोल कर लेंगे और दोनों उंगलियों के बीच में लेकर इस तरह से इसमें हम गांठ दे देंगे।
अब इसके ऊपर हम दोनों साइड तेल लगाएँगे। तेल लगाने के बाद इसको बेलना आसान हो जाएगा।
अब तावा भी हमारा गर्म हो चुका है और ये पराठा भी मैंने ये दो तीन पराठे एक साथ बना लिए हैं। अब तावे पर थोड़ा सा तेल डाल लेंगे। उसके बाद इस पर हम पराठा डालेंगे और इसको दोनों साइड क्रिस्पी होने तक हमें इसको सेकना है। दोनों तरफ इसको तेल लगा लेंगे, फिर इसको कुरकुरा होने तक, क्रिस्पी होने तक इसको हम सेक लेंगे। बस इसी तरह से हम सभी पराठे बना लेंगे। कम से कम छः सात पराठा इकट्ठा हमें बनाकर तैयार कर लेना है, क्योंकि इसको बनाने में ही टाइम लगता है। LachchaParatha को खाने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है। अब उसके बाद किसी साफ तावेल या किसी कपड़े या फिर नैपकिन में इस तरह से इसको हम थोड़ा सा मोड़ लेंगे। अब इसी तरह से हम सभी पराठा बना लेंगे। उम्मीद करती हूँ आपको मेरा ये LachchaParatha और मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक, कमेंट, शेयर करें, ताकि मैं आप सबके साथ और भी अच्छी अच्छी नई नई वीडियो शेयर कर सकूँ। आप इस LachchaParatha को ज़रूर ट्राई करना और मुझे कमेंट सेक्शन में बताना कि कैसा बना है आपका ये LachchaParatha. मेरा ये वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.